Virat Kohli Edgbaston test में टीम इंडिया को मिली हार के बाद से लगातार चर्चा में है और इसके पीछे के दो कारण हैं। एक तो मैच में उनके बल्ले से रन नहीं आए, दूसरा फील्डिंग करते समय उन्होंने खूब अग्रेशन दिखाया, जिसके चलते वो लोगों के निशाने पर आ गए। और अब इस मुद्दे पर वेस्ट इंडीज के पूर्व पेसर tino best ने उनका बचाव किया है। आपको याद ही होगा कि पांचवें टेस्ट मैच में virat kohli की jonny bairstow के साथ कहा सुनी हुई थी। इसके बाद एक विकेट गिरने पर उन्होंने डांस भी किया था। साथ में जब एलेक्स लीस आउट हुए थे तो विराट पिच पर खुशी से झूमने भी लगे थे और इस दौरान वो पिच के डेंजर एरिया पर भी आ गए। क्रिकेट रिपोर्टर जॉर्ज डोबेल ने विराट की यही फोटो लगाकर ट्वीट किया और लिखा, एलेक्स लीस के विकेट का जश्न मनाने के लिए दिलचस्प जगह। इस ट्वीट पर विराट का बचाव करते हुए tino best ने लिखा, यार तुम लोग ना अब अति कर रहे हो, कोई भी जो बोल्ड, ब्राउन या काला हो या जो आप सबको चैलेंज करता हो, आपको उससे दिक्कत होती है। ये एक प्रॉब्लम है। मैं थक गया हूँ इंग्लिश अखबारों में विराट या उन खिलाड़ियों के बारे में बकवास पढ़ते हुए जो अंग्रेज नहीं है। इस ट्वीट पर जवाब देते हुए जॉर्ज बोले, चलो टीनो, आप मुझे इससे बेहतर जानते हो। जिसके जवाब में टीनो ने कहा, बिल्कुल जॉर्ज, तुम सच्चे हो, लेकिन इंग्लिश कमेंटेटर बाकी खिलाड़ियों के पीछे पड़े रहते हैं। अपने साथियों को बताओ कि विराट ठग नहीं है, वो modern day के Icon है, Simple. लेकिन फिर वही कि वो इंग्लिश नहीं है तो ऐसे में आर्टिकल मिलेंगे जो नेगेटिव बातें कहेंगे। आपको बताएं, पांचवें टेस्ट मैच में विराट के बर्ताव की लगातार आलोचनाएं हो रही हैं। पहली पारी में jonny bairstow द्वारा खेली गई शतकीय पारी का जिम्मेदार भी उन्हें ही माना जा रहा है, क्योंकि शुरुआत में जब बेयरस्टो धीमी बल्लेबाजी कर रहे थे उस समय विराट और बेयरस्टो के बीच कहा सुनी हुई थी और उसी के बाद से बेयरस्टो ने अटैकिंग खेलते हुए अपना शतक बनाया था। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आपके लिए खबर लिखी थी हमारी साथी गरिमा ने। मैं निहारिका यादव। स्पोर्ट्स से जुड़ी अन्य खबरों के लिए देखते रहिए Lallantop Sports.